हेलो एवरीवान मैसेल्फ इपिका रोडा फ्रम हैश्टेग वीसीप एसकेवी क्लासिस आज हम करेंगे क्लास 10 एक्साइज 1.3 रियल नंबर्स कोशन नंबर 3 का थर्ड पार्ट कोशन नंबर 3 का थर्ड पार्ट है मारे पास प्रूफ देट दा फॉल्विंग आर इराशनल्स ह हमें प्रूफ करना है कि 6 प्लस रूट 2 एक ए डैशनल नंबर है तो start करते हैं से contradiction method सो बाई कॉंट्राडिक्शन मेफ़ड बाई कॉंट्रेडिक्शन मेफड अगर यह ए रैशनल है तो इसे रैशनल एजियूम कर लेंगे लेट 6 प्लस रूट 2 बी ए रैशनल इक रैशनल लंबर है तो हम से P by Q के इक्वल कर सकते हैं where Q is not equal to 0 Q की value 0 नहीं होगे P and Q are co-prime और P क्या होगे? co-prime होगे, co-prime मतलब इनमें 1 के अलावा कुछ और common नहीं होगा तो root 2, इसकी हम cross multiply यहाँ पर कर लेते हैं P by Q, यह हमारे plus है equal to के उस साइडले कहेंगे, तो यह किसका हो जाएगा, minus का हो जाएगा now P, Q और 6, यह कहा हैं, integers हैं तो P, Q and 6 are integers so, अगर यह integers हैं, तो यह हमारा क्या हो जाएगा यह पूरी decet हो जाएगा हमारी rational number तो P, Q, minus 6 is rational and root 5 is irrational और root 5 क्या हो जाएगा, irrational previous question में भी हमने ऐसी कराता our contradicts as irrational is not equal to rational जैसा कि हमने assume करा था, यहाँ पर यह एक rational number है तो हमारी जो हमने ऐसा assume करा था, यह contradicts करा है, wrong है यह rational number कभी भी rational number के equal नहीं होता therefore our assumption is false हमने assumption ही हाँ पर एस्यूम करा था, कि एक rational number है यह क्या हो गया, wrong यानि कि false हो गया so 6 plus root 2 is irrational number यह proof हो गया I hope यह question आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा if you have any doubt, any query, please comment below in the comment section वीडियो अच्छा लगे तो फ्रेंच के साथ share करें और अगर आपने इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe करें बैल आइकन को hit करें तक के लेटे इस राणनी वाल नोटिफिकेशन आपको भी कुल चाइम पर मिल जाए तब तक के लिए बाबाई